Hello and welcome to the TGM classes, this is Sandeep Bhaskar. चलिए बच्चा लोग बात करते हैं एक पोएम की जिसका टाइटल है Fire & Ice। तो बच्चा लोग सबसे पहले तो मैं बता दूं कि इस पोएम के ना पोएट यानी कि इस पोएम के कवि जो है ना वो है रॉबर्ट फ्रॉस्ट, यानी रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने इस पोएम को लिखा है। और इस पोएम में रॉबर्ट फ्रॉस्ट ना दो वर्ड को यूज किए हैं, that is fire and ice. अब इन दो वर्ड के माध्यम से ना वो बतलाना चाहते हैं कि अगर दुनिया का किसी दिन अंत होना है तो ये कैसे, ये दो वर्ड जो है ना वो कैसे जो है या दो कारण जो है ना वो कैसे दुनिया को डिस्ट्रक्ट कर सकते हैं, बर्बाद कर सकते हैं। ये इस पूरे पोएम का जो है ना बात जो है ना इस पोएम में कही गई है। तो पहला तो ये हो गया। अब हम लोग बात करते हैं ना पहले क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन है what does fire and ice stand for and what is the general opinion regarding the world. अब देखिए जो है ना इसका पहला क्वेश्चन जो है ना, पहला क्वेश्चन कुछ इस तरह से है कि Fire और Ice जो है ना वो किस चीज़ के प्रतीक हैं, ये हमें बतलाना है। एंड सेकंड चीज़ है ना इसी क्वेश्चन का ना सेकंड पार्ट है कि what is the general opinion regarding the world. World के बारे में यानी कि दुनिया के बारे में ना आम राय क्या है। हमें पता है इस पोएम में डिस्ट्रक्शन के बारे में बताया गया है कि पोएट क्या कारण बन सकता है, वर्ल्ड के नाश के कारण होने का क्या कारण हो सकता है, इस पोएम में ऐसा कुछ कहा गया है, ठीक है ना। तो अब इस क्वेश्चन को ना बच्चा लोग कभी-कभी ना दूसरे तरह से भी पूछ दिया जाता है एंड वो कुछ इस तरह से होगा कि what is the central idea of the poem Fire and Ice. Fire और आइस नाम का जो पोएम है ना उसका सेंट्रल आइडिया क्या है, ठीक है, यानी कि मुख्य अंश क्या है, मुख्य बातें क्या है, ये हमें बतलाने के लिए कहा जाता है। तो चलिए बच्चा लोग इस क्वेश्चन को शुरू करने के पहले जो इसके लिए हमें जो है ना कुछ वर्ड्स की तैयारी करनी पड़ेगी जो हम लोग करते हैं उसकी शुरुआत। तो पहला वर्ड जो मिलेगा वो मिलेगा सिंबोलाइज। सिंबोलाइज जो है ना उसका मतलब होता है प्रतीक, ठीक है। दूसरा वर्ड है वो आएगा डिजायर, या डिजायर का मतलब होता है इच्छा। पैशन, पैशन मतलब जुनून। हेट्रेट, हेट्रेट मतलब घृणा। एंड कॉन्फ्लिक्टिंग यानी कि कॉन्फ्लिक्ट मेन वर्ड है, कॉन्फ्लिक्ट का मतलब हो गया ना विरोध, या कॉन्फ्लिक्टिंग का मत बोलेंगे क्या, विरोधाभास, ठीक है। इनसेंसिटिविटी दूसरा अगला वर्ड जो है ना वो हमें मिलेगा इनसेंसिटिविटी, इसका मतलब होता है असंवेदनशील। इनसेंसिटिविटी का मतलब होता है असंवेदनशीलता। अगला वर्ड मिलेगा हमें इंटॉलरेंस। इंटॉलरेंस का मतलब होता है असहनशीलता यानी कि बर्दाश्त ना करना, ठीक है। थ्रेट अगला वर्ड मिलेगा, इसका मतलब होता है खतरा। और नोशन उसका मतलब होता है धारणा। तो चलिए हम लोग बात करते हैं अब आंसर की।
Fire stands for desire, passion, lust and greed. तो बच्चा लोग fire जो है ना वो किन चीज़ों के लिए स्टैंड करता है? वो करता है डिजायर पे, इच्छा के लिए, पैशन के लिए, लस्ट यानी कि लस्ट का मतलब होता है ना वासना के लिए, एंड ग्रीड या लालच के लिए। इन सारे चीज़ों के लिए ना वो कौन सा शब्द यूज किया गया है, वो स्टैंड कर रहा है इस पोएम में, fire यूज कर किया गया है, ठीक है ना। दूसरा है whereas ice symbolises hatred, insensitivity and intolerance in the poem Fire and Ice written by Robert Frost. जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा जो कविता लिखी गई है Fire and Ice, उसमें जो है ना वो आइस जो है ना वो सिंबलाइज करता है, यानी कि आइस जो है ना प्रतीक है घृणा का, इनसेंसिटिविटी यानी कि असंवेदनशीलता का, और जो है ना इंटॉलरेंस, इंटॉलरेंस का मतलब हो गया कि बर्दाश्त ना करना। तो इन सारी चीज़ों के लिए ना वो क्या स्टैंड करता है, वो करता है, वो सिंबलाइज करता है, आइस करता है। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि जनरल ओपिनियन क्या है पूरे दुनिया में world के डिस्ट्रक्शन को लेके, कौन सा चीज़ को लोग ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल मानते हैं। चलिए हम लोग आगे बात करते हैं। तो सबसे पहले तो बच्चे लोग मैं बता दूं कि कोई भी जो है ना एक ओपिनियन नहीं है world के डिस्ट्रक्शन को लेके, इस पोएम में नहीं कहा गया है, किसी एक कारण को नहीं बताया गया रिस्पॉन्सिबल, बल्कि दो लोग हैं, दो तरह के थॉट जो है ना वहाँ पे क्या हो रहा है, दो तरह के नोशंस काम कर रहे हैं, यानी कि दो तरह की धारणाएं हैं समाज में। पहला धारणा ये कह रहा है क्या कि आइस होगा, तो दूसरा कह रहा है, पहला धारणा कह रहा है fire होगा, तो दूसरा धारणा जो है ना दूसरे तरह के लोग जो है ना, दूसरे ग्रुप के लोग जो है ना वो मानते हैं कि आइस होगा, इसका कॉज होगा world के डिस्ट्रक्शन का। तो चलिए हम लोग समझते हैं कि आखिर पोएट का क्या मत है, पोएट क्या कहना चाहते हैं इस पोएम के माध्यम से। तो देखिए बच्चा लोग क्या है ना, पोएम जो है ना पोएट जो कह रहे हैं कि the general opinion in the society about the destruction of the world is quite conflicting in nature, यानी कि जो है ना मत जो है ना दुनिया का जो मत जो है ना वो एक नहीं है, कन्फ्लिक्टिंग है, यानी कि विचारधारा जो है ना, जो भी विचार जो है ना इस world को लेके, ओपिनियन जो है ना, राय जो है ना, वो एक मत नहीं है कि डिस्ट्रक्शन का कोई एक कारण नहीं बताया गया है, यानी कि उनके क्या है वो कन्फ्लिक्टिंग है, ओपिनियन जो है ना वो एक ओपिनियन नहीं है, कन्फ्लिक्टिंग है, यानी कि विरोधाभास है, दो अलग अलग ग्रुप के लोग हैं इस चीज को देने वाले। Oppose of people believe that world will end in fire, मतलब एक लोगों का समूह है जो लोग इस बात को मानते हैं कि fire जो है ना, fire की वजह से क्या होगा, इसका अंत होगा। And support their thought citing growing desire, passion, lust and greed as determinantal and cause of destruction in the world, for the world in the time to come. अब दूसरे तरह के ना इस तरह के ग्रुप के लोग जो है ना जो इस बात को मानते हैं क्या कि world का नाश यानी कि world का विनाश जो है ना वो किस वजह से हो सकता है, उसका कारण जो है ना वो साइट करते हैं, कारण बतलाते हैं, वो बतलाते हैं fire. तो fire का मतलब जो है ना वो ये कहते हैं ना कि world के अंदर जो है ना जो कुछ भी, जो ग्रोइंग, जो बढ़ता हुआ जो क्या दिखाई दे रहा है ना, डिजायर, इच्छा, जो इच्छा, पैशन, लस्ट और ग्रीड जो है ना ये काफ़ी जो है ना वो हानिकारक है, यानी कि डिटर्मिनेंटल का मतलब हो गया ना हानिकारक है। And cause the destruction of world in the time to come, यानी आने वाले समय में ना ये रिस्पॉन्सिबल हो सकता है, ये जो कारण बन सकता है world के डिस्ट्रक्शन का कारण बन सकता है। अब देखिए क्या है ना, on the other hand यानी कि दूसरे साइड में क्या कहा जा रहा, a section of people foresees, एक तरह के दूसरे तरह के समूह के लोग हैं ना वो किस चीज़ को देखते हैं, वो समझते हैं क्या, उनका मानना है क्या, वो इस चीज़ को फेवर करते हैं कि हेट्रेट यानी कि घृणा, इनसेंसिटिविटी, इनसेंसिटिविटी का मतलब हो गया ना असंवेदन, संवेदनशीलता, एंड इंटॉलरेंस, इंटॉलरेंस का मतलब हो गया क्या, असहनशीलता। वो इन चीज़ को ना एक थ्रेट मानते हैं, यानी कि खतरे का निशान मानते हैं, यानी कि वो खतरा मानते हैं इस चीज़ को, और उनका मानना है ना कि इसके वजह से ना world का जो है ना वो एंड हो सकता है। तो other, on the other hand, a section of people foresees hatred, insensitivity and intolerance as a threat to bring the world to an end. मतलब दुनिया के अंत का ये कारण मानते हैं। On his part the poet support both notions. अब देखिए जो है ना पोएट अपनी तरफ से जो है ना, यानी कि अपने तरफ से ऑन his part, अपने तरफ से ना दोनों ही धारणाओं को ना पोएट जो है ना, नोशन का मतलब धारणा, यानी दोनों ही तरह के धारणा को ना वो क्या करता है ना पोएट सपोर्ट करता है। ही फेवर्स, वो इस बात को ना फेवर करता है क्या, fire, he favours fire in the first place, सबसे पहला स्थान जो है ना वो fire को देता है, यानी कि पोएट का मानना है कि fire के वजह से, यानी कि डिजायर, ग्रोइंग डिजायर, ग्रोइंग जो है ना वो क्या होता है, ग्रोइंग डिजायर, पैशन, लस्ट और ग्रीड, इसकी वजह से है ना दुनिया का अंत होगा, पोएट का मानना है। एंड सेकंड जो है ना वो that is ice, यानी कि वो दूसरे नंबर पे ना वो आइस को रखते हैं पोएट, ठीक है। तो इस तरह से बच्चा लोग हम लोग जो है ना सेंट्रल आइडिया को समझ चुके हैं पोएम के। अब हम लोग बात करते हैं ना इससे रिलेटेड एक स्टैक बेस्ड क्वेश्चन की इस सेट में। Some say the world will end in fire, some say in ice. कुछ का मानना है कि world का अंत जो है ना वो fire की वजह से होगा, एंड कुछ जो है ना उसको क्या कहते हैं, आइस को मानते हैं इसका कारण। From what I have tasted of desire, मतलब जैसे मैंने देखा है, मैंने समझा है, या मेरा जो मानना है, ठीक है, ये आप कह सकते हैं from what I have tasted of desire, ठीक है, मतलब जिस तरह की इच्छा जो प्रकट हो रही है, जिस तरह से पोएट का मानना है वो अपनी बात कर रहे हैं। I hold with those who favour fire, मतलब जो है ना उन लोगों को सपोर्ट करते हैं, पोएट का मानना है कि उन लोगों को पोएट जो है ना वो सपोर्ट कर रहे हैं जो कि fire को सपोर्ट कर रहे हैं, यानी कि fire को जो कारण बतलाना, बतला रहे हैं world के डिस्ट्रक्शन का। ठीक है, अब आते हैं हम लोग इस पोएम से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन को देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है write the name of the poet and poem. Poem और पोएट का भी जो है ना हमें नाम बतलाना है। The name of the poem is Fire and Ice and its poet is Robert Frost. ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं ना सेकंड क्वेश्चन की, what do greed, passion and desire symbolize in the line. इस लाइन में ना इसका क्या, किस चीज़ के प्रतीक है, ग्रीड, पैशन और डिजायर जो है ना किस चीज़ के प्रतीक माने गए हैं, तो ये fire के प्रतीक माने गए हैं। ठीक है, अगला जो है ना वो क्वेश्चन कुछ इस तरह से है कि what do indifference, hatred and rigidity signify in the line. मतलब इस लाइन में ना इनसेंसिटिव, इनडिफरेंस, इनडिफरेंस का मतलब हो जाता है उदासीनता, हेट्रेड का मतलब होता है यानी कि घृणा, और रिजिडिटी मतलब कि रिजिडिटी या दृढ़ता। ठीक है, ये जो है ना इस लाइन में ना इस चीज़ को सिंबलाइज कर रहे हैं, यानी कि इस चीज़ को सिग्निफाई कर रहे हैं, आइस को ये लोग जो है वो रेफर कर रहे हैं। चलिए अब हम लोग करते हैं एक और क्वेश्चन की बात। तो अगला क्वेश्चन है बच्चा लोग कि what is the rhyming scheme in the given stanza. अब इस स्टेंजा में ना हमें बतलाना है कि राइमिंग स्कीम क्या है। तो बच्चा लोग इसका जो राइमिंग स्कीम है ए बी ए ए। अब हम समझते हैं कैसे इसका rhyming scheme A B A A बना। तो देखिए बच्चा लोग क्या है ना कि सबसे पहले इसके लास्ट वर्ड को देखते हैं, fire और fire और आइस, ये दो जो है ना वर्ड जो है ना वो लास्ट वर्ड जो है ना एक तरह साउंड नहीं कर रहे हैं। Fire किसके तरह साउंड कर रहा है, fire जो है ना वो डिजायर से मिलता जुलता है, यानी fire डिजायर फिर fire. अगर हम इसको ए मान लेते हैं तो ये fire and then desire ये भी ए होगा, और ये fire फिर ये ए हो जाएगा, और ये एक अलग तरह का जो है ना वो साउंड कर रहा है, तो इसको हम लोग मान लेते हैं बी। तो इस तरह से क्या बना, राइमिंग क्या बन रहा है, A B A A, A B A A, इसका जो है ना वो राइमिंग स्कीम हुआ इस स्टेंजा का। Thank you बच्चा लोग।